मैंने इस खूबसूरत गुलाब के पौधे को कटिंग से उगाया है। साथ ही गुलाब की ये वाली वैरायटी भी कटिंग से आराम से ग्रो हो जाती। और रुकिए, ये जो रेड कलर की वैरायटी है ना, थोड़ी रेयर लग रही होगी देखने में, लेकिन ये भी सक्सेसफुली कटिंग से ग्रो हो जाता। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको कटिंग ग्रो करने का एक ट्रिक बताऊंगी जो आपके काफ़ी काम का होगा। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। कटिंग लगाने का तरीका बताने से पहले मैं आपको एक पहले लगाई हुई कटिंग का क्विक अपडेट दे देती हूँ, जिससे कि आपको इस वीडियो में और इंटरेस्ट आए। मैंने एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट भी यूज़ किया है। <laughs> चलिए अपडेट देखिए, फिर प्रोसीजर देखते हैं। चलिए अब मैं आपको कटिंग लगाने का तरीका बता देती हूँ। मैंने ये रेड बटन रोज़ का पौधा लिया है, इसी की कटिंग लेंगे और इस पर पूरा प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, मैं जो सीक्रेट इंग्रेडिएंट यूज़ करने वाली हूँ उसे मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी और हाँ, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिक्स रहेंगे जो आपकी काफ़ी मदद करेंगे रोज़ के प्लांट को सक्सेसफुली कटिंग से ग्रो करने में। ट्रिक्स के अलावा टाइमिंग भी काफ़ी ज़रूरी है। रोज़ की कटिंग को ग्रो करने के लिए अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर का महीना सबसे अच्छा रहता। और फ्रेंड्स, कटिंग लेते वक्त कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखना काफ़ी ज़रूरी है, जैसे कि रोज़ में सेमी हार्डवुड और हार्डवुड कटिंग का success rate काफ़ी अच्छा होता। अब आप सोच रहे होंगे ये दोनों चीज़ें क्या हैं। चलिए मैं आपको बता दूं, जो भी नई ग्रोथ होती है ना छः महीने के अंदर की, लाइट ग्रीन कलर में और सॉफ्ट, वो सॉफ्टवुड कटिंग होती है। इस टाइम में उससे नीचे जो छः महीने पुरानी ग्रोथ रहती है, एक साल से छः महीने के अंदर की ग्रोथ, उन्हें हम सेमी हार्डवुड या सेमी सॉफ्टवुड कटिंग कहते हैं, जो कि लाइट ब्राउन से डार्क ग्रीन कलर में होता है और थोड़ा हार्ड होता है। और उससे नीचे भी स्टेम में हार्डवुड कटिंग होता है, जो एक साल पुरानी ग्रोथ होती है और वो डार्क ग्रीन कलर में या फिर डार्क ब्राउन कलर में आपको देखने को मिलेगा, जिसमें गुलाब के लिए हम हमेशा सेमी हार्डवुड या फिर हार्डवुड कटिंग ही लेते हैं। मैंने इस पौधे के एक ब्रांच को काट लिया है, इसमें मुझे सेमी हार्डवुड कटिंग भी मिल जाएगा, हार्डवुड भी मिल जाएगा और साथ ही सॉफ्टवुड कटिंग भी मिल रहा है, उसे भी मैं लगा दूंगी, क्योंकि किसी किसी वैरायटी में सॉफ्टवुड कटिंग भी टेम्परेचर कम होने के बाद ग्रो हो जाते हैं। देख लेंगे क्या होता है। सबसे पहले तो पाँच से सात इंचेस की कुछ कटिंग्स निकालेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा आपका कटर काफ़ी शार्प होना चाहिए, जिससे कि टिश्यू डैमेज ना हो, एक अच्छा कट लगे। और हाँ, ध्यान रखिएगा आपकी कटिंग उल्टी ना लगे, नीचे वाला जो पोर्शन था वो मिट्टी के अंदर ही जाना चाहिए, ऊपर वाला ऊपर।
बचपन में किसी ने तो मुझे कह दिया था कि गुलाब की कटिंग उल्टी लगाने से जल्दी लगती है और मैंने कितनी सारी कटिंग उल्टी लगाई, एक भी नहीं लगी। तो ओरिएंटेशन का आपको खास ख्याल रखना है। अगर किसी कटिंग पे पत्तियां हैं, नए ब्रांचेस हैं, तो उन्हें आप हटा लीजिए। नए ब्रांचेस को जो कि सॉफ्ट वुड है उन्हें हम अलग ग्रो करेंगे। ये मैंने कुछ अच्छी कटिंग्स निकाल ली है। नीचे वाले पोर्शन को सामने की तरफ रखा है और ऊपर वाले पोर्शन को बाहर की तरफ। और यहाँ पे आता है मैजिक इंग्रेडिएंट Banana. Banana के कई सारे मैजिकल प्रॉपर्टी पे मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किए हैं और काफ़ी पसंद किया आप सबने उन वीडियोस को। आप सब में कई सारे लोगों ने यूज़ करने के बाद मुझे कमेंट लिखा है जिन्हें पढ़ के मुझे काफ़ी खुशी हुई। और अब हम Banana का मैजिक कटिंग ग्रो करने के लिए यूज़ करने वाले हैं। मैंने कई सारे वीडियो में देखा है कि लोग कटिंग को Banana में इंसर्ट कर देते हैं और उसके बाद उसे मिट्टी में डाल देते हैं, लेकिन Banana का जो मैजिकल प्रॉपर्टी गार्डनिंग में यूज़ होता है वो Banana के पल्प में नहीं बल्कि छिलके में होता। इसलिए आराम से आप Banana के पल्प को खा लीजिए और छिलके को गार्डनिंग में यूज़ करिए। इस छिलके को कैसे यूज़ करना है इसमें भी एक ट्रिक है। अगर आप सीधे इस छिलके को कटिंग के साथ यूज़ कर लेंगे तो हो सकता है बेनिफिट की जगह कुछ हार्मफुल इफेक्ट भी हो जाए, जैसे कि कटिंग की स्टंटेड ग्रोथ, कटिंग में फंगस अटैक। तो इसलिए आप छिलके को ड्राई कर लीजिए। अगर आप छिलके को काफ़ी अच्छे से धूप में सुखा लेंगे तब उसका काफ़ी अच्छा पाउडर टाइप बन जाएगा, जिसे आप कटिंग ग्रो करने वाली मिट्टी में मिक्स कर लीजिए या फिर आप नॉर्मल मिट्टी में कटिंग को लगा लीजिए और पाउडर को ऊपर से स्प्रिंकल कर दीजिए। और अगर आप नहीं सुखा पा रहे हैं क्योंकि अभी ठंड के मौसम में धूप बड़ी कम रहती है, तो भी ग्राइंडर जार में कुछ इस तरह का फाइब्रस मटेरियल आपको मिल जाएगा। चलिए फिर इसे यूज़ करते हुए कटिंग्स को लगा लेते हैं। कटिंग्स लगाने के लिए मैंने अपने साइड जो मिट्टी अवेलेबल है वही ली है, कुछ भी इसमें मिक्स नहीं किया। हमारी तरफ की मिट्टी थोड़ी बलुआई है तो पानी बिल्कुल नहीं फंसता, आराम से निकल आता है। लेकिन अगर आपकी तरफ की मिट्टी काफ़ी चिपचिपी है, पानी फंस कर रहता है, तो उसमें थोड़ा कोकोपीट और थोड़ा बालू ज़रूर मिक्स कर लीजिए। और ये डाल दिया मैंने secret ingredient crushed banana peel. मिट्टी को अच्छे से लेवल कर देंगे और थोड़ा कॉम्पैक्ट कर देंगे जिससे कि एयर पॉकेट्स ना रहें। और अब हम इसमें कटिंग को लगाएंगे। फ्रेंड्स ध्यान रखिएगा, कटिंग का जो पोर्शन मिट्टी के अंदर जाएगा उस पर आप 45 डिग्री एंगल कट रखिएगा, कुछ इस तरीके से। इससे थोड़ा ज़्यादा कट सरफेस मिट्टी के संपर्क में रहता है, जिससे कटिंग थोड़ा ज़्यादा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर पाता है और Banana Peel भी अपना काम अच्छे से कर पाता है। साथ ही कटिंग का एक से डेढ़ इंचेस पोर्शन मिट्टी के अंदर डालिए, जिससे कि एक से दो नोड मिट्टी के अंदर जाए। नोड का मतलब होता है जहाँ से ब्रांचेज और पत्तियाँ निकलती है, थोड़ा गांठ टाइप से आपको दिखेगा। ये तो जनरल ट्रिक्स थे जो सभी को फॉलो करना है। एक स्पेसिफिक ट्रिक उन लोगों के लिए जिनके गार्डन में कुछ ज़्यादा कीड़े मकोड़े हैं और सूट बोरर का प्रॉब्लम काफ़ी कॉमन है। जब भी आप गुलाब को ऊपर से काटते हैं स्टेम के बीच में एक होल दिखेगा, तो आप क्या कर सकते हैं ना, कैंडल से आप ऊपर वाले कट सरफेस को सील कर सकते हैं या फिर हल्दी को तेल में घोल के उससे आप कट सरफेस के ऊपर लगा सकते हैं। बस यही सारे कुछ ट्रिक्स एंड टेक्निक्स थे कटिंग को लगाने के। बताते बताते मैंने चारों कटिंग लगा भी ली। इसमें अच्छे से पानी डाल देंगे। इसमें हर रोज़ एक बार पानी ज़रूर डाल दीजिएगा और साथ ही इसे आउटडोर रखिएगा जहाँ इसे अच्छी रोशनी मिलती रहे। अभी ठंड के मौसम में आप सुबह से शाम तक की धूप में भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन कटिंग को कोई भी एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके पास Sea weed अवेलेबल है तो उसे पानी में मिला करके ज़रूर डालिए, क्योंकि Sea weed भी काफ़ी अच्छा रूट प्रमोटर है। मैंने डिटेल वीडियो भी करा है, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। मैं सारे ही रिलेटेड वीडियोस की लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ। वीडियो डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक कर लिया करिए। और फ्रेंड्स, ऐसा लोग कहते हैं कि हाइब्रिड गुलाब कटिंग से ग्रो नहीं हो पाते, लेकिन कई सारे हाइब्रिड गुलाब को मैंने कटिंग से ग्रो किया है। क्लाइमेट टू क्लाइमेट ये चीज़ें वेरी करती है, इसलिए मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये ट्रिक को यूज़ करके आपके आसपास जो भी गुलाब की वैरायटी है उन्हें कटिंग से ग्रो करने का ट्राई करें। हो सकता है कि कोई गुलाब आपके क्लाइमेट में अच्छे से कटिंग से ग्रो हो जाए, हो सकता है कोई ना भी हो तो कोई ना, बड ग्राफ्टिंग आप कर ही सकते हैं। वो भी मैं आपको जल्द ही काफ़ी अच्छे से सिखा दूँगी। वैसे मेरा एक पुराना वीडियो है बड ग्राफ्टिंग पे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में बताए हुए ट्रिक को ही यूज़ करके मैंने सक्सेसफुली ये बड ग्राफ्टेड गुलाब की कटिंग को ग्रो किया है और आप देख ही सकते हैं कितने अच्छे से रूट डेवलप हो गए हैं। और अगर आपको उन चारों कटिंग का भी अपडेट देखते रहना है तो मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करिएगा, क्योंकि मैं वहाँ पे डेली टू डेली अपने गार्डन के अपडेट्स डालती रहती हूँ। इंस्टाग्राम लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में भी आपको मिल जाएगा। चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं इस वाटरिंग शॉट के साथ। गुलाब तो खूबसूरत है ही और वाटरिंग शॉट मेरे पर्सनल फेवरेट होते हैं। काफ़ी सूदिंग सा फील होता है जब भी मैं ऐसे शॉट्स को देखती हूँ। इस वीडियो में फ्रेंड्स इतना ही, और कोई भी कंफ्यूजन हो कटिंग से रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम या Facebook के पर्सनल मैसेज सेक्शन पे भी अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं। फिर मिलूंगी आपसे अपने अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना, ख्याल रखिएगा मदर नेचर का। Bye friends, take care, happy gardening, green earth, healthy earth, happy earth. Prakriti's garden signing off.